Hey guys, welcome to Agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस, यहाँ पर जो dda की अब मास्टर कोर्स चल रहा है यहाँ पर हमारे चैनल में, उसका आज पार्ट फाइव है। अगर आपने पार्ट फोर तक नहीं देखा है तो ऊपर Playlist में मैं डाल दूंगा आई बटन में Playlist, जिसमें कि चारों आप पार्ट बिल्कुल सीक्वेंस से देख सकते हैं। तो जल्दी से शुरू करते हैं वीडियो को। तो वीडियो शुरू करने से पहले गाइज, यहाँ पर Agriculture IQ ऑफिशियल है यहाँ पर telegram channel, मेक श्योर आप मेरे को वहाँ पे फॉलो करें, ज्वाइन करें यहाँ पर, जिससे कि मेरी हर pdf और वीडियो का नोटिफिकेशन वहाँ पे मिल जाए। और साथ ही साथ वहाँ पे जो नेसेसरी यहाँ पर क्वेरी है या रिलेटेड क्वेश्चंस है इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग या इंग्लिश या फिर जनरल अवेयरनेस के, तो वहाँ पे टाइम टू टाइम आपको मिल जाएंगे। तो join the Agriculture IQ official channel today. तो बात करते हैं यहाँ पर पहले क्वेश्चन की। पूछा है यहाँ पर टर्मरिक इज प्रोपगेटेड बाय, जो हल्दी है यहाँ पर टर्मरिक, वो प्रोपगेटेड कैसे होती है? तो ऑप्शन है हम पे कॉम्स, सीड, राइजोम्स या फिर बल्ब्स। तो इसका सही आंसर है राइजोम्स, सी इसका सही आंसर। साथ ही साथ इसकी फैमिली भी आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर जो टर्मरिक की फैमिली है वो है जिंगिबरेसी, जिंगिबरेसी, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो बहुत वैल्यूबल यहाँ पर हल्दी है, यहाँ पर बहुत ही मेडिसिनल इसकी प्रॉपर्टीज़ है और यूज़ इसे बहुत तरीके से किया जाता है। नेक्स्ट है आपका the cause of pungency in chillies, जो स्ट्रॉन्ग स्मेल है या फिर टेस्ट कह सकते हैं, खुशबू जो चिलीज़ में है यानी कि जो मिर्च में है, उसका जो कॉजल है वो क्या है? कुकुरबिटेसिन एंजाइम, कैप्सिन, एलिसिन या सोलेनिन। तो जो सही आंसर है वो है कैप्सासिन, कैप्सासिन इसका सही आंसर है, सेकंड। नेक्स्ट है आपका spongy tissue in mango is due to, ये यहाँ पर डिसऑर्डर है जिसमें कि वाइट कॉर्क यहाँ पर बन जाते हैं मैंगो में, आइदर ये साइड में हो जाते हैं या फिर बीच में, और ये बिल्कुल खाने लायक नहीं होते हैं और थोड़ा सॉफ्ट ही या फिर कॉर्की स्ट्रक्चर यहाँ पर बन जाता है। तो यहाँ पे पूछा है ये किसकी वजह से होता है, ये फंगस, बैक्टीरिया, वायरस या फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। तो मैंने अभी आपको बताया ये एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, स्पॉन्जी टिश्यू इन मैंगो, ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है आपका the nutrient element which is immobile in soil and applied only as basal dose. तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं यहाँ पर मोबाइल और इमोबाइल क्या होता है। मोबाइल सिंपली सिंपली यहाँ पर गाइज जो यहाँ पर ड्राइव होते हैं, जो यानी कि जो रन हो सकते हैं यहाँ पर जाइलम फ्लोएम में, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं यहाँ पर। और इमोबाइल यानी कि जो अपनी पोजीशन है वो बदलते नहीं है और एक ही पोजीशन में रहते हैं। तो यहाँ पर वो ये पूछा यहाँ पर कि इमोबाइल न्यूट्रिएंट कौन सा है जिसे हम बेसल डोज में दे सकते हैं, एम जी, के, एन या पी। तो जो सही आंसर है वो है पी। पी इसका सही आंसर है, फॉस्फोरस। नेक्स्ट है आपका which of the following method is commonly used for the rejuvenation of orchard. तो रिजुनेशन की अगर हम बात करें तो सिंपली यहाँ पर जो यहाँ पर ओल्ड प्लांट्स हैं या ट्विग्स हैं उनको निकाल देना या फिर उनको ट्रिम कर देना तो रिजुनेशन कहलाता है। रिजुनेशन यानी सिंपल के मतलब है कि दोबारा से दोबारा से दोबारा से सब कुछ पहले जैसा या फिर अच्छे से करना, रिजुनेशन। तो रिजुनेशन ऑर्चार्ड में यहाँ पर किस तरह किस मेथड से यहाँ पर किया जा सकता है, tongue grafting, side grafting, top working या एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग। तो ये तीनों ही ग्राफ्टिंग यहाँ पर ऑर्चार्ड के केस में नहीं आएगा। तो जो सही आएगा रिजुनेशन वो है टॉप वर्किंग। टॉप वर्किंग इसका सही आंसर है रिजुनेशन ऑफ ऑर्चार्ड के लिए कॉमन जो मेथड है। नेक्स्ट है आपका which cultivar of Portulaca developed at NBRI Lucknow, National Botanical Research Institute में यहाँ पर जो पोर्टुलाको है, फ्लावर है एक, उसका कौन सा कल्टीवार डेवलप हुआ था? ये झुमका है, ललिता, रत्ना या ऑल ऑफ द वा। तो जो सही आंसर है वो है झुमका। झुमका कल्टीवार यहाँ पर एनबीआरआई लखनऊ में हुआ था डेवलप। वैरायटी से क्वेश्चन गाइज हमेशा आते रहे हैं, तो आपको एक सही मेथड से इसको याद करना होगा सारी वैरायटी को मेन मेन। और आइदर आप इस तरीके से कह सकते हैं कि वैरायटी तो बहुत सारी होती है, पर जो बिल्कुल स्पेसिफिक होती है, जैसे कि किसी के लिए यहाँ पर टॉलरेंट है, विल्ट वगैरह के लिए टॉलरेंट है या किसी डिजीज़ के लिए टॉलरेंट है, जैसे कि यहाँ पर इसका एक इंपॉर्टेंट वो है कि ये यहाँ पर डेवलप एनबीआई लखनऊ ने किए, तो ऑब्वियस है यहाँ पर इसको याद करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सिंपल वैरायटी से आप बचें और जो स्पेसिफिक वैरायटी है किसी चीज़ के कारण रेजिस्टेंट या फिर टॉलरेंस, तो उनको आप याद कर सकते हैं, वही एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में, which of the following is foliage annual. इनमें से बताना है कि एनुअल फॉलिएज कौन सा है, एस्टर, कोचिया, सल्विया या कॉस्मोस। तो जो सही आंसर है वो है आपका कोचिया। कोचिया इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है आपका which is a day neutral plant. तो आपको पता होगा तीन टाइप के होते हैं यहाँ पर, शॉर्ट डे, लॉन्ग डे और डे न्यूट्रल प्लांट। तो जो डे न्यूट्रल प्लांट है जिसमें कि ट्वेल्व आवर्स यहाँ पर लाइट, ट्वेल्व आवर्स यहाँ पर नाइट यहाँ पर ज़रूरत होती है डे न्यूट्रल प्लांट, थोड़ा स्पेसिफिक हो जाता है यहाँ पर। तो इनमें से पूछा है यहाँ पर डे न्यूट्रल प्लांट कौन सा है, गोम्फ्रिना, रूटबैकिया, क्राइसेंथेमम या कैम्पुनला। तो जो सही आंसर है वो है गोम्फ्रिना। गोम्फ्रिना इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट है आपका seeds of which of the following can germinate in dark. इनमें से कौन सा है जिसके की जो सीड है वो यहाँ पर जर्मिनेट हो सकते हैं डार्क में, यानी कि डार्क या फिर शेड हो सकता है या फिर नाइट में। तो एकियम, लोबिलिया, निकोटिना या नन ऑफ दीज. तो इनमें से यहाँ पर किसी का भी सीड यहाँ पर जर्मिनेट नहीं होता है रात को, तो जो सही आंसर है वो है नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो गाइज ये नन ऑफ दीज और ऑल ऑफ दीज का जो पैतरा है ये बहुत बार यहाँ पर केस में देखा गया है। यहाँ पर जो हाल ही में यहाँ पर जो ए एफ ओ का एग्ज़ाम हुआ था, ये वाला नहीं, इस साल के पहले वाला, तो उसमें बहुत जगह पे क्वेश्चन आया था जिसमें कि तीन चार या मैक्सिमम चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें कि नन ऑफ दीज था आंसर ऑप्शन और वही सही था। तो ये नन ऑफ दीज का जो पैतरा है वो आपको ध्यान रखना होगा कि dda कहीं इस बार अपना ना ले। नेक्स्ट है आपका प्लांट फॉर्म इन कोचिया। जो ये कोचिया का अभी हमने बात की थी कोचिया, उसका जो प्लांट का फॉर्म है वो कैसे है, इनफॉर्मल है, कॉलमनर है, ग्लोबुलर है या फिर कॉनिकल है। तो जैसे कि आप यहाँ पे फोटो में देख ही सकते हैं ये थोड़ा कॉलम टाइप का है, तो यही इसका आंसर है, कॉलमनर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर which of these is systemic fungicide. तो आपको पता होगा यहाँ पर दो टाइप के जो मेन है वो है कॉन्टैक्ट, वैसे तो बहुत सारे टाइप हैं पर कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक फंजीसाइड आपको बता देता हूँ। तो सिंपली गाइज यहाँ पर क्या होता है मैं यहाँ पर बना देता हूँ। ये यहाँ पर पत्ती है, तो कॉन्टैक्ट फंजीसाइड में जैसे कि अगर आपने यहाँ पर स्प्रे किया तो यहाँ पर ऊपर ही ऊपर ये रेजिस्टेंस शो करेगा, यानी कि फंजीसाइड है तो यहाँ पर थोड़ा रेजिस्टेंस शो करेगा। बहरहाल यहाँ पर अगर सिस्टमिक फंजीसाइड की बात करें तो अगर आपने यहाँ पर इस पार्ट में अगर आपने फंजीसाइड डाला तो ये बिल्कुल अंदर चले जाता है, ट्रांसलोकेटेड कर देता है जाइलम फ्लोएम में और सभी जगह प्लांट के चले जाता है। तो कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक में यहाँ पर थोड़ा अंतर है। अब यहाँ पर पूछा यहाँ पर सिस्टमिक फंजीसाइड कौन सा है इसमें से, बेविस्टिन, कैप्टान, डीथेन, एम फोर्टी फाइव या थिराम। तो जो सही आंसर है वो है बेविस्टिन।
बेविस्टीन सिस्टमिक फंजीसाइड है। नेक्स्ट है आपका मैरीगोल्ड के बारे में पूछा है कि मैरीगोल्ड ओरिजिनेट कहाँ हुआ है, either USA, Mexico, West Indies या साउथ अफ्रीका। तो जो सही आंसर है वो है मैक्सिको। मैक्सिको इसका नेटिव प्लेस है। नेक्स्ट है आपका first F one hybrid in petunia was developed in Japan during. जो पहला एफ वन हाइब्रिड है पेटूनिया का, फ्लावर का, वो जापान में डेवलप हुआ था और पूछा है सन कौन सा था, 65, 45, 35 या 70। तो जो सही आंसर है वो है 1945। नेक्स्ट है आपका who has given the classical theory of hybrid vigour. Hybrid vigour जिसे हेट्रोसिस भी कहते हैं यहाँ पर, तो हाइब्रिड वेगर 1911 में किसके द्वारा दिया जाता है? जो थ्योरी थी वो आपको पता होगा यहाँ पर शल ने दी थी। शल इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका नगट। नगेट ये हाइब्रिड कल्टीवार है, ये किसका है ये आपको पता होना चाहिए। ये हाल ही में यहाँ पर नेट में आया था, जीनिया, मैरीगोल्ड, एंथूरियम या पेटूनिया। तो जो सही आंसर है वो है मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड यहाँ पर नगेट का हाइब्रिड कल्टीवार है। नेक्स्ट है आपका the mechanism which promote self self pollination. तो मैकेनिज्म को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं उस फ्लावर में जिसमें कि सेल्फ पॉलिनेशन को प्रमोट या फिर इनकरेज किया जाता है। तो अगर आप ऑप्शन से देखें तो ये भी नहीं जाएगा, ये भी नहीं। जो डाइकोमी है वो यहाँ पर प्रिवेंट करता है ना कि इनकरेज, तो ये भी नहीं होगा। तो जो सही आंसर है वो है कैस्मोगैमी। कैस्मोगैमी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका आइसोलेशन डिस्टेंस पूछिए for maintaining pure seed of often cross pollinated annual is. तो यहाँ पर आइसोलेशन डिस्टेंस पूछा है यहाँ पर प्योर सीड की, ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड एनुअल की। तो मीटर में पूछा है 525 से 30, 50 से 100 या 400 से 600। तो जो 400 से 600 है वही आपका आंसर हो जाएगा, फोर्थ आइसोलेशन डिस्टेंस। नेक्स्ट है आपका heterostyly is a common feature in petunia, primula, gerbera या एग्रेटम। तो ये हेट्रोस्टेलिटी सबसे पहले देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ पर सिंपली यहाँ पर फ्लावरिंग प्लांट्स में यहाँ पर जो डिफरेंट फ्लावर्स हैं मेल फीमेल, तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट हाइट होती है स्टाइल की। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर ये थोड़ा छोटा है, ये फिर थोड़ा बड़ा है स्टाइल, तो डिफरेंट ताकि क्रॉस पॉलिनेशन को थोड़ा इंकरेज किया जा सके। जो एंथर्स हैं उसका भी यहाँ पर किसी में एंथर छोटे होते हैं, किसी में बड़े, ताकि सिंपली क्रॉस पॉलिनेशन को इंकरेज किया जा सके।
ये होता है हेट्रोस्टेलिटी। तो ये जो कॉमन फीचर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो फीचर है ये जनरली प्रीमुला में देखा जाता है, प्रीमुला आपका आंसर है। नेक्स्ट है आपका which of the following cultivar of gladiolus is not developed at I A R I. Indian Agriculture Research Institute में कौन सा कल्टीवार है ग्लैडियोलस का जो कि डेवलप नहीं हुआ है? तो यहाँ पर धनवंतरी यहाँ पर हुआ है, मयूर, सुचित्रा ये भी हुआ है, पर मनहर यहाँ पर ये डेवलप नहीं हुआ है आई ए आर आई में। यही आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका रिकवरी यहाँ पर परसेंटेज पूछा है कोकोनट ऑयल की, तो ये बहुत सिंपल है, यहाँ पर पता होगा आपको, ये है 65% कोकोनट। नेक्स्ट है आपका टिलेनकैलस सेमी पेनिट्रेस, ये निमेटोड है, ये बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है किस यहाँ पर फ्रूट में, सिट्रस, गुआवा, बनाना या कोकोनट। तो कोकोनट इसका जनरली नहीं होगा, बनाना में निमेटोड नहीं होते हैं, गुआवा भी नहीं, तो जो सही आंसर हो जाएगा वो है सिट्रस। सिट्रस में यहाँ पर ये निमेटोड की प्रॉब्लम बहुत ही सीरियस मानी जाती है। नेक्स्ट है आपका लो चिल प्लम वैरायटी, जो प्लम की वैरायटी है जो कि लो चिल प्लम वैरायटी है, तो वो पूछा है यहाँ पर सेंटोरोजा, तित्रोन, ब्यूटी या मिथले। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो है तित्रोन, तित्रोन यानी कि बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका स्किफिंग इज डन इन, तो स्किफिंग जनरली जो प्रैक्टिस है वो टी प्लांटेशन में होती है, जिसमें कि जनरली ज़्यादा कुछ खास नहीं है गाइस, ये प्रूनिंग, प्रूनिंग की तरह है। प्रूनिंग आपको पता होगा यहाँ पर हॉरिजॉन्टल यहाँ पर जो ब्रांच है या फिर जो स्ट्रक्चर है उसको इनकरेज करने के लिए यहाँ पर जो टॉप की ब्रांच है उसको यहाँ पर ट्रिम किया जाता है जनरली, ताकि जो हॉरिजॉन्टल ब्रांचेज है, बुशेस स्ट्रक्चर है, उसको बढ़ावा दिया जा सके। तो जनरली जो टी में यहाँ पर ताकि हर दो साल में यहाँ पर प्रूनिंग ना करनी पड़े, तो यहाँ पर ये जनरली किया जाता है स्कीफिंग, जिसमें कि जो ग्रीन ब्रांचेज हैं और बुशेज में 75 सेंटीमीटर के जो ऊपर ऊपर प्लांट हैं उन पे यहाँ पर कटिंग की जाती है, तो स्कीफिंग उसे कहा जाता है। तो स्कीफिंग का जो टाइम पीरियड है वो जनरली स्पेसिफिक होता है, तो वो है यहाँ पर अगस्त से सितंबर मानसून के बाद। नेक्स्ट पूछा है यहाँ पर पाम ऑयल, जो पाम ऑयल है वो एक्सट्रैक्ट कहाँ से किया जाता है, आई मीन प्लांट के किस भाग से, मेसोकार्प, कर्नल, ओनली कर्नल या फिर मेसोकार्प या फिर नन ऑफ these. तो जो सही आंसर है वो दोनों यहाँ पर मेसोकार्प या फिर कर्नेल से किया जाता है पाम ऑयल एक्सट्रैक्ट। नेक्स्ट है आपका जो कैश्यू एप्पल है वो रिचेस्ट सोर्स है, रिच सोर्स किस चीज़ का है, ए बी सी विटामिन या प्रोटीन। तो जो सही आंसर है वो विटामिन सी, विटामिन सी।
तो गाइज यहाँ पर बहुत बेसिक सा सवाल यहाँ पर मैं पूछ रहा हूँ, क्या आप बता सकते हैं यहाँ पर कि विटामिन जो सी है उसकी कमी से यहाँ पर कौन सी डिजीज़ होती है? नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर यहाँ पर अटैम्प्ट करें इसे। और आई होप ये बहुत ही आसान है, आप बेसिक से पढ़ते आ रहे हैं और आप आसान आसानी से कर लेंगे। विटामिन सी की कमी से क्या होता है। नेक्स्ट है आपका पपाया में जो पपायन है उसमें कितना परसेंट प्रोटीन होता है? तो पपायन आपको पता होगा यहाँ पर जो एंजाइम निकलता है यहाँ पर रॉ यानी कि कच्चे यहाँ पर जो पपाया से निकलता है एंजाइम पपाइन, तो वो पूछा है यहाँ पर कितना परसेंट प्रोटीन है उसमें, 65.5, 72.2, 82.2, 52.2। तो जो सही आंसर है वो है 72.2 पपीता। नेक्स्ट है आपका ओरिजिन ऑफ मलबरी, यहाँ पर जो शहतूत है, शहतूत आपने कहीं ना कहीं खाए होंगे, यहाँ पर बहुत मीठे होते हैं, रसीले। तो ओरिजिन पूछा है यहाँ पर मलबरी का, चाइना, मलेशिया, इंडिया या साउथ अफ्रीका। तो जो सही आंसर है वो है चाइना। तो गाइज आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा। ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिए गाइज यहाँ पर, और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि आपका सपोर्ट ही हमारा मोटिवेशन है। तो सपोर्ट करते रहिए हमारे चैनल को, और वीडियो को सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Thanks for listening and have a great day.